हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू ऑनलाइन स्टेडी जोन आज के इस वीडियो में वो कवर करने वाल है करन्ट अफेर्स के टेस्ट सीरीज के पार्ट सेविन के बारे में इससे पहले में आपको 6 पार्ट तक कंप्लीट कराया था जिसमें बहुत ही अच्छे अच्छे क्वे ना हो तो आप इस वीडियो को पूरा एंट्रेक्ट देख सकते हैं या आपके आने वाले किसी भी गवर्मेंट एक्जाम, SSC, रेडवे, दिली पुलिस और SI के एक्जाम होने वाला है इन सभी के लिए काफी यूजफुल होगा वीडियो कर आपको अच्छे लगे तो वीड को ये चीज़ याद रखना है कि Special Olympics 2019 जो खेला गया वो कहां खेला गया तो अबुधावी में खेला गया ठीक है तो इसमें भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं चो 44 पदक जीते हैं तो यहाँ पे option जो D होगा बिल्कुल correct होगा ठीक है फ्रेंस next question देखिए क्या बनता है कि दुनिया की खुसहाल देशों की ranking में भारत साथ पैदा नीचे की खिसा कर कौन से स्थान पर पहुँच गया है तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पहले 2018 में कौन सी ranking थी और 2019 में कौन सी ranking हो गया तो मैं आपको एक करके यहाँ में बता करें कि world happiness index में भारत की जो ranking थी वो 133 थी लेकिन साथ पैदान वो नीचे घसा के कितना चला गया 140 यानि कि 2019 की बात करें 2019 में भारत की जो ranking है वो 140 वा rank है ठीक है और यह काफी important question है तो आप इसको ध्यान रहेगा option C यहाँ पे right होगा अगर पूच ले कि first rank किसको मिला है तो first rank Finland को मिला है ठीक है फिनलाइन को और सबसे last rank किसको है तो सबसे last rank Syria को है ठीक है Syria सबसे कम खुशहाल देशों की ranking में सबसे उपर में यानि कि सबसे last वाला rank Syria का है ठीक है third question कि क्या है कि बेहतर connectivity परदान करने के लिए Nokia जो company है और किस company ने पहला smart pole ठीक है smart pole launch करने की घोशना Nokia ने किस के साथ मिलकर के किये तो BSNL के साथ मिलकर के किये ठीक है अभी हाली में questions बना था कि BSNL के अभी MD और ADX के रोप में किस ने पदभार संबाला तो PK पूरवार आप ये भी ध्यान रखेगा ठीक है फ्रेंस PK पूरवार ने अस्थान ग्रहन किया है MD और ADX के रोप में अगला पॉइंट हमारा क्या बनता है कि भारत और किस देश के बिच बरहवा सन्यूगत सेन अभ्यास यानि कि इसका नाम है Bold Kru Cetra 2020 11 अप्रेल को संपन हुआ यानि कि जो Bold Kru Cetra जो होता है ये किस देश के साथ होता है भारत का एक सेन अभ्यास है तो देखें Bold Kru Cetra होता ह यह सिंगाफपूर के साथ तो option यहाँ पर जो C होगा बिल्कूल correct होगा ठीक है friends तो उमीद करूँगा कि यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आप लोग यह वीडियो अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना और अपने चैनल को अभी तक कर लेके हैं क्योंकि यहाँ पर मैं आपको इसी तरह की रोजाना वीडियो अप्लोड करता रहता हूं सुबह 10 बजे हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग एक GKR फिर GSK क्वेच्चन यहाँ पर मैं पर करता हूं एक वीडियो और यहाँ सामको मैं 6 बजे एक क्लास ले रहा हूं इसी तरह करते हैं और यहाँ के वर्थमान में प्राइम मनिष्टर कौन है तो इन तीनों चीजों को आपको नीचे कमेंट में बताना है तो देखने कितने रोग इसके राइट असर करते हैं देखें नेक्स्ट क्या है दॉक्टर क्लाम स्मृति इंटरनेशनल एक्सिलेंस अवर्ड 2019 किसे प्रधान किया गया है तो फ्रेंड्स इसका राइट अन्स रोगा आप्शन नमबर डी यानि कि बांगलादेश की जो प्रधान मंदरी है सेख हसीना जी को ये पुलसकार मिला है तो बात करें इसके राइट अन्सर का तो देखिए इसका राइट अन्सर होगा अपसर नमबर सी यानि कि किताब किताबे खोलू दिमाब खोलू ठीक है ये इसका थीम था तो ये काफी इंपॉर्डन्ट है इसको आप ध्यान में रखेगा ठीक है फैंट एक चीज में आपको और बता दू कि अगर बात करें 2019 की अगर पुस्तक रधानी के रूप में किसे गोउसित किया गया तो देखिए 2019 में जो यूनेस को है किसे पुस्तक रधानी गोउसित किया तो सारजा कोई ठीक है सारजा को पुस्तक रधानी के रूप में गोसित के है तो ये भी आपको याद रखना है ठीक है चले next point देखते है अगला point देखे क्या बनता है कि हाली में सुर्खियों में रहा कोडिया कराई जो वन्नेजीव अभ्यारन है वो किस राजी में स्थित है तो कोडिया कराई वन्नेजीव अभ्यारन है ये तमिलाड होगा ठीक है नाम से लग रहा है कि ये साउथ का होगा तो साउथ में आपको ध्यान से देना होगा यहाँ पे तमिलाड होगा ठीक है ये पुस्तक के लेखा कौन है ठीक है टर्बुलेंस एंड ट्रिम्फ दा पुस्तक के लेखा कौन है ट्राइम्फ तो बात करें इसके राइट एंसर का तो देखिए इसका राइट एंसर होगा ऑप्से नमबर डी यानि कि राहुल अगरवाल ठीक है फ्रेंस यानि कि तर्ब आपको देखने को मिलगा मोदी जी की बाल का अवस्था से जानी की बच्पन से लेकर के परधान मंत्री बनने तक कि जो भी यात्र है जो भी संघर से उन होने किया इस पुस्थक में सारी की सारी इंक्लिवड की गई है तो अगर आप चाहें मोदी जी के बारे में अच्छे से जानना तो आप इस पुष्टक को पढ़ सकते हैं ठीक है तो ये काफी important पुष्टक हो जाती है तो आपके paper में पूचे जाने की chances बढ़ जाती है अगला question क्या बनते है फ्रेंस देखें कि भारत में 52 राश्टी है इंजिनियर दिवस की theme क्या थी सबसे पहले आपको ये जाना कि इंजिनियर दिवस मानाया कब जाता है तो देखें इंजिनियर दिवस पर 15 सेप्टेंबर को मनाया जाता है ठीक है फ्रेंस 15 सेप्टेंबर को मनाया जाता है तो 2019 की theme क्या थी तो 2019 की theme थी परिवर्तन के लिए इंजिनियर ठीक है परिवर्तन के लिए इंजिनियर ये आप का राइट एंसर होगा option number B देखें next question क्या बनता है कि 202 दिवस पर देखवर्स किस स्तिथी को मना जाता है तो fans देखें 202 दिवस मना जाता है 18 September को ठीक है 18 September को 202 दिवस के रूप में मनाया जाता है तो यह भी काफी अच्छा कुशन था पिसको ध्यान में रखेगा देखें अगला कुशन क्या है कि 2019 में आसकर के लिए मनोरित भारतिय डॉक्मेंटरी फिल्प जिसका नाम है मोती बाग के निर्देशक कौन है सब्सेपहला आपको यह बता दूब कि जो मोती बाग है यह मोती बाग मोती बाग इंके नाम पर यह पुस्त तिर्यका फिल्म मना है इसको क्या असकर हे ञांचिया गया था तो यह कहां पर भिलॉंगकर यह उत्राख reputation मोती बाग के ने ay déshag पान थे तो option C right होगा निर्मल चंद्र ठीक है निर्मल चंद्र जो की documentary film के निर्देश किया थे अगला मुशन क्या देखिए दचंद असे सबसे ऊचे tower का नावरण किस देश में किया गया। लोटस टावर तो ये भी आपको याद रहा है Exodus Tower का नावरण कहा किया गया है तो सिरिलंका में किया गए अगर बात करें इसके हाइट की तो इसका हाइट जो है वो 356 मेटर के करीब बताया चार है ठीक है 356 मेटर तो इन दोनों चीज़ों को आपको याद रखें बात करें next questions की तो देखें next question क्या है कि किस राज्य ने मुखे मंत्री सेवा संकल पर हेलप लाइन 1100 लॉंच किया है तो हेलप लाइन ये नंबर है 1100 किसने के दौरा लॉंच किया गया तो हिमाचल पड़्डिश की सरकार के दौरा लॉंच किया गया क्लियर फ्रेंट्स नेक्ट पॉइंट देखिए क्या बनता है भारत की इन देशों के साथ मिलकर स्टीमेक्स ठीक है स्टीमेक्स नामा के एक त्री पक्षिये नौसैनिक युद्धभ्यास का आयूजन कर रहा है तो सबसे पहले आपको यह जानना होगा स्टीमेक्स जो है की इ आपने वीडियो को कितने कॉंसेंट्रेशन के साथ सुना हुआ है तो इसका राइटेंस रोगा स्टीमेक्स सिंगापूर थाइलेंड और भारत इन देशों के साथ मेल करके किया जाता है तो इस वीडियो में हम लोगोंने 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेशन को कबर किया ज चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल्को आउन कर लिजे ताकि रेगलर आप इसी तरह की करेंट अफर्स की प्राक्टिस कर पाए तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में ठैक्स वर वाचिंग, कीप वाचिंग, कीप लार्निंग, ह अब आप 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 three